हमने सीखा पहला त्रिकोन मिती अनुपातों की मदद से हम पेडों, भवनों, मिनारों, ग्रहों, तारों आदी में पारसपरिक दूरी वह उचाई निकाल सकते हैं दूसरा, द्रिष्टी रेखा प्रेक्षक की आँख से प्रेक्षक द्वारा देखी गई वस्तु को मिलाने वाली रेखा होती है तीसरा देखी गई वस्तु का अवनमन कोण द्रिष्टी रेखा और क्षैतिज रेखा से बना कोण होता है जब वस्तु क्षैतिज रेखा से उपर होता है चोथा, देखी गई वस्तु का अवनमन कोण, दृष्टी रेखा और क्षैतिज रेखा से बना कोण होता है, जब वस्तु क्षैतिज रेखा से नीचे होती है पाचवा, किसी भवन, मिनार आदी के पाच से, पास इस्थित किसी बिंदु से, भवन या मिनार के, शिखर का उन्नेयन कोण, पाच से बिंदु की दूरी बढ़ने के साथ साथ घटता जाता है 6. किसी भवन, मिनार, आदी के शिखर से उसके पाद के पास इस्थित किसी बिंदु के अवनमन कोण का मान पाद से बिंदु की दूरी बढ़ने के साथ साथ घटता जाता है